वेलकम गाइस, आपका फिर से स्वागत है एक नई क्लास के साथ। और, और आज की क्लास में हम यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं संपूर्ण कृषि विज्ञान के लाइव नंबर सेकंड टेस्ट के बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ठीक है, तो आज में यहाँ पर क्वेश्चंस जो रखे गए हैं वो आपके एनिमल हस्बेंड्री के रखे गए हैं, जिनमें से जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है कि गरीब की गाय किसे कहा जाता है। आज यहाँ पर थोड़ा सा लाइव में प्रॉब्लम आ रही है, इसलिए लाइव ना होके यहाँ पर एक आपके लिए क्लास डाली जा रही है, शॉर्ट क्लास। बाकी कल से आपका रेसिड्यूल है, आपकी क्लासेस लाइव ही चलेगी। ठीक है, तो गरीब की गाय किसे कहते हैं सभी को पता होना चाहिए। यहाँ पर याद रखिएगा, यहाँ पर बेसिकली उन्हीं क्वेश्चंस को लिया गया है जो कि आपकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूछे गए हैं, अर्थात एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस को यहाँ पर लिया गया है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में अगर बात करेंगे गरीब की गाय किसे कहते हैं, तो ये तो आप सभी को पता होना चाहिए, बकरी को कहा जाता है। ठीक है, इसके अलावा इन सभी का आपको नाम भी पता होना चाहिए। बकरी का कैप्रा हिरकस होता है, कई बार आपको एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कैप्रा हिरकस किसे कहा जाता है। तो बकरी का जो साइंटिफिक नेम होता है, सॉरी हाँ साइंटिफिक नेम होता है वो क्या होता है, केप्रा हिरकस होता है। अगर बात करते हैं मुर्गी का, तो बताइए, इसका आपको कमेंट सेक्शन में जवाब देना है। ठीक है, ऊँट का अगर आपको बात करते हैं तो याद रखिए इसके दो स्पीसीज होती है ऊँट में, एक होती है सिंगल कुबड़ वाली और एक होती है डबल कुबड़ वाली, अर्थात दो कुबड़ वाली। लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सिंगल कुबड़ वाली की, तो याद रखिए एक कुबड़ वाले जो नस्ल होते हैं उनको तो क्या कहा जाता है, ड्रोमेडेरियस। याद रखिएगा ड्रोमेडेरियस की श्रेणी में आते हैं एक कुबड़ वाले नस्ल। लेकिन अगर बात करते हैं जिसमें दो दो कुबड़ पाई जाती है, ये मुख्यतः ये जो ब्रेड होती है ये लद्दाख साइड पाई जाती है, और ये होते हैं याद रखिए बैक्टीरियंस। कौन सी स्पीसीज होती है ये, बैक्टीरियंस स्पीसीज होती है। भैंस आपको पता है बुबलस बुबलस। अगर बात करते हैं जैसे कि भेड़ की अगर बात करेंगे तो ओविसेरिस। अगर बात करते हैं गाय की, तो गाय की भी दो नस्लें याद रखिए, एक अगर बात करते हैं इंडिया की तो बोस इंडिकस, और अगर बात करते हैं विदेशों में तो उसका नाम रखा गया है बोस टोरस। विदेशी नस्ल का बोस टोरस नाम है और इंडिया की बोस इंडिकस नाम है। ठीक है, तो यहाँ पर ये याद रहेगा। फर्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात कर रहे थे, तो ये इसका राइट आंसर हमने जान लिया है, बकरी को कहा जाता है, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि गाय की द्विप्रयोजनीय नस्ल कौन सी है, हरियाणा, थार पारकर, दोनों या फिर राठी। द्विप्रयोजनीय नस्ल का मतलब होता है याद रखिएगा जिसे दूध उत्पादन के लिए भी पाला जाता है, बाकी कृषि कार्य के लिए भी जिसे पाला जाता है। ठीक है, तो अगर बात करते हैं याद रखिएगा गाय की द्विप्रयोजनीय नस्ल अर्थात ड्यूअल पर्पज नस्ल, तो वो हरियाणा और थार पारकर होती है।
अर्थात ये दोनों ही यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अर्थात जो आपका सी ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर है। ड्यूअल पर्पस ब्रीड है वो हरियाणा और थार पारकर दोनों को ही सबसे उत्तम माना गया है। ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें आपको पूछा गया है कि निम्न में से सर्वाधिक वसा किसके दूध में होती है। वसा के बारे में पूछा गया है और वसा वही तत्व होता है, याद रखिएगा, जो कि सबसे ज़्यादा घटता और बढ़ता है। ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि दूध में ऐसा कौन सा तत्व है जो सबसे ज़्यादा घटता या फिर बढ़ता है, अर्थात सबसे ज़्यादा जो अंतर आता है वो किस में आता है, तो याद रखिएगा फैट में आता है। जो वसा होती है इसी के अकॉर्डिंग जैसे कि बात करते हैं, जब भी आप मान लीजिए मिल्क जो डेयरी पे लेके जाते हो तो वो जो यहाँ पर उसकी वैल्यू निकालता है, अर्थात जो आपको कीमत देता है वो भी किसके अकॉर्डिंग देता है, आपको जो भी रुपए देता है वो फैट के अनुसार ही देता है, वसा के अकॉर्डिंग ही देता है। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए सबसे ज़्यादा घटता बढ़ता कौन सा वसा होता है। ठीक है, लेकिन अब आते हैं हमारे क्वेश्चन की ओर कि सर्वाधिक वसा किसके दूध में होती है, साहिवाल, सूरती, भदावरी या फिर मुर्रा। तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा होती है, याद रखिएगा, भदावरी में होती है। कितनी होती है तो याद रखिएगा तेरह परसेंट के समथिंग होती है। तो इसको भी आपको ध्यान रखना है, सर्वाधिक वसा भदावरी में होती है, कितनी होती है, तेरह परसेंट होती है, थर्टीन परसेंट होती है। C option is correct answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जिसमें आपको पूछा गया कि निम्न में से किस पशु का खुर दो भागों में बटा होता है, दो भागों में बटा होता है। तो याद रखिएगा, अगर बात करते हैं गाय, भैंस, भेड़ और बकरी, तो इनमें से अगर बात करेंगे तो थोड़ा सा टाइम आपके लिए है, नया क्वेश्चन है और ये भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा चुका है कि किसका खुर है वो दो भागों में या फिर दो हिस्सों में बटा होता है। तो इस टाइप की जो संरचना है याद रखिएगा ये देखने को मिलती है भेड़ में। इसके अलावा ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बात करेंगे तो भेड़ इसका करेक्ट आंसर है सी ऑप्शन। लेकिन अगर आपको ऊँट भी देखने को मिले तो याद रखिए ऊँट भी, ऊँट में भी दो भागों में बटा होता है। इसके अलावा जैसे कि हमारी हिरण है या फिर जिराफ है तो उनमें भी ये हिस्सा देखने को मिल जाता है। ठीक है, जीके के तौर पर आप याद रख सकते हो, जिराफ है, हिरण है, भेड़ और ऊँट। आपके जो बेसिकली आपके जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो आपको पूछा जा सकता है, भेड़ का पूछा जा सकता है और ऊँट का भी यहाँ पर पूछा जा सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें आपको पूछा गया है कि बकरा का मांस या फिर बकरी का मांस क्या कहलाता है, मटन, चिकन, बफन या फिर चेवन।
बकरी का मांस या बकरे का मांस क्या कहलाता है? तो यहाँ पर याद रखिएगा, अगर बात करते हैं चिकन या मटन, मटन तो किसका होता है? भेड़ का होता है। चिकन किसका होता है? ये आपको पता है, मुर्गी का होता है। बफन की अगर बात करेंगे तो ये होता है भैंस का मांस। लेकिन अगर बात करते हैं चेवन, या फिर जिसे दूसरी लैंग्वेज में आपको पूछा जा सकता है सीवन, चेवन या सीवन जब भी आपको ऑप्शन में देखने को मिले तो याद देखिए चेवन या सीवन किसका होता है? बकरी के मांस को कहा जाता है चेवन या सीवन। ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर रहेगा फोर्थ ऑप्शन। एक बार दोबारा से रिपीट करेंगे कि मटन होता है भेड़ का मांस, चिकन होता है मुर्गी का मांस, बफन होता है भैंस का मांस और चेवन या सीवन होता है बकरी का मांस। ठीक है, इसके अलावा बात करते हैं जैसे कि गाय, तो गाय का क्या होता है? बीफ कहलाता है, गाय का बीफ कहलाता है। ठीक है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है। बाकी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जिसमें आपको पूछा गया कि सबसे अधिक गर्मी सहन करने वाला पशु कौन सा है। तो ये तो ऑप्शन देख के ही आपको समझ आ गया होगा कि गाय, भैंस, घोड़ा या ऊँट में अगर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा जो गर्मी सहनशील है वो है जिसे रेगिस्तान का जहाज़ भी कहा जाता है। रेगिस्तान का जहाज़ अर्थात ऊँट को कहा जाता है, जिसके गद्देदार पैर होते हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। लेकिन अब याद रखिए ऊँट से अगर बात करेंगे तो इसमें नर प्रजनन अंग है वो कब विकसित होते हैं और मादा में जो प्रजनन है वो कितने सालों में एक्टिव होता है। तो यहाँ पर याद रखिए नर की अगर बात करेंगे तो चार से पाँच साल लग जाएगा, लेकिन मादा की बात करेंगे तो तीन से चार साल में ये परिपक्व हो जाएगी। अर्थात क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि ये बताइए कि ऊँट में जो मादा ऊँट है या फिर ऊँटनी है, इसको प्रजनन योग्य होने के लिए कितने वर्ष का समय लगता है। तब तो आपको बताना है तीन से चार वर्ष। लेकिन अगर आपको पूछ लिया जाए नर के लिए तो नर में याद रखिएगा दोनों में अलग अलग होता है। नर होता है चार से पाँच साल में विकसित, लेकिन मादा तीन से चार साल में ही विकसित हो जाती है। इसको तो आप याद रख लोगे, लेकिन इसके अलावा भी आपको ध्यान रखना है कि एक आप पढ़े होंगे रोमंथी और नॉन रोमिनेंट, एक होते हैं याद रखिएगा इन दोनों के बीच का, अर्थात एक होते हैं सत्य आमा से पढ़ा है मतलब ट्रू स्टोमैक, तो उसके याद रखिएगा ये क्या होता है आभासी, मतलब एक जुगाली करने वाला, एक जुगाली नहीं करने वाला, और तीसरा होता है याद रखिएगा आभासी जुगाली करने वाला। तो जो आभासी होता है उसका एग्जाम्पल में आपको ध्यान रखना है, आभासी होता है वो ऊँट पाया जाता है। आभासी क्या होता है? ऊँट होता है। ठीक है, इसको भी याद रखना, इसमें भी क्वेश्चन आपको डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें आपको पूछा जाता है कि निम्न में से किस नस्ल की सबसे ज़्यादा देखभाल करनी पड़ती है। ये क्वेश्चन आपके लिए ही रहेगा बेसिकली, कल आपको यहाँ पर देख के आना है कि इसका सबसे ज़्यादा जो देखभाल करनी पड़ती है वो नागौरी की, साहिवाल की या फिर जर्सी की या फिर राठी की।
आपको ये क्वेश्चन नोट डाउन कर लेना है और कल जब भी क्लास लगेगी इसका आपको जवाब देना है, या फिर आप कमेंट सेक्शन में अभी भी यहाँ पर जवाब दे सकते हो कि निम्न में से किस नस्ल की सबसे ज़्यादा देखभाल करनी पड़ती है। ठीक है, ऑप्शन आपने देख लिए हैं, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसका जवाब आपको कमेंट में देना है, तो जल्दी से दीजिए। जमुनापारी नस्ल कौन सी है या फिर किसकी है? बकरी की है, भेड़ की है, भैंस की है या फिर गाय की है? तो इसमें तो आपको पता था, अर्थात इसमें आपको कन्फ्यूजन वाली कोई बात नहीं आनी चाहिए। जमुनापारी जो नस्ल होती है वो किसकी होती है? बकरी की होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, राठी गाय का उद्गम स्थल कौन सा है? तो याद रखिए राठी गाय राठ क्षेत्र जहाँ पर होता है, राठ क्षेत्र जहाँ पर होता है अर्थात अलवर। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसमें ज़्यादा कुछ समझाने वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे कि ब्राउन स्विस और करण फ्रीज किसकी नस्ल है, याद रखिएगा। सबसे पहले तो ये होती क्या है, याद रखिएगा ये संकर नस्लें होती है। संकर का मतलब होता है, याद रखिएगा, दो आपस में दो नस्लों को आपस में जब क्रॉस करवा के एक तीसरी संतति प्राप्त की जाती है या फिर तीसरी जो नस्ल प्राप्त की जाती है उसी को हम कहते हैं संकर नस्ल। तो उसी प्रकार से ही क्रॉस किया गया है, अर्थात दो ब्रीड्स का जब आपस में क्रॉस करवाया गया था तो एक तो प्राप्त हुई थी ब्राउन स्विस, एक हुई थी करण फ्रीज। ठीक है, तो इस प्रकार की जो ये जो नस्लें हैं ये दोनों ही, ये दोनों ही किसकी नस्लें हैं? ये दोनों ही याद रखिएगा गाय की नस्लें हैं। किसकी है? गाय की नस्लें हैं और दोनों ही कहाँ से विकसित की गई है। एक यहाँ पर अच्छा क्वेश्चन बन जाता है कि ये जो ब्राउन स्विस है या फिर करण फ्रीज है ये कहाँ से निकाली गई है। चलिए लास्ट में एक क्वेश्चन और है आपके लिए कि जो ब्राउन स्विस है और करण फ्रीज है ये किसकी नस्ल है? ये तो हमने जान लिया कि गाय की नस्ल है, लेकिन इन्हें डेवलप कहाँ पर किया गया था, किस संस्था के द्वारा किया गया था, ये आपको डायरेक्ट कमेंट सेक्शन में बताना है। ठीक है, डायरेक्ट कमेंट करके इसका ज़रूर आप राइट आंसर बता दें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ। आज के सेशन को बस यहीं पर विराम देते हैं। कल से आपका जो टाइम रहेगा वो रहेगा साढ़े आठ बजे लाइव आ जाना है। ठीक है, साढ़े आठ बजे का टाइम रहेगा। कल से सभी यहाँ पर अलार्म सेट कर ले या फिर टाइमर सेट कर ले। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ।